Hello friends, welcome to our channel the place of learning में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अपर्णा सिंह। मैं आपको हमारे चैनल पे java की थ्योरी पढ़ाने वाली हूँ। तो आपको जैसा कि पता होगा कि java एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, तो सबसे पहले हमें इसमें ये जानना ज़रूरी है कि प्रोग्रामिंग का मतलब क्या होता है, प्रोग्राम क्या होता है। सबसे पहले हम ये जानते हैं, ठीक है। चलिए प्रोग्रामिंग का मतलब समझते हैं और पहले उसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि क्या होती है। प्रोग्रामिंग की डेफिनेशन है कि a technology for telling a computer which task to perform in order to solve problem. You can think of programming as a collaboration between humans and computer in which humans create, uh, create instruction for a computer to follow. इसको कोड बोलते हैं in a language of computer can understand. मतलब कि हम एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन देते हैं कंप्यूटर को कोई भी हमारा काम कराने के लिए, उसको हम कोड बोलते हैं और वो उसकी लैंग्वेज में बोलना पड़, बताना पड़ता है। जब हमको कंप्यूटर से कोई काम कराना है तो उसकी लैंग्वेज में हम उसको इंस्ट्रक्शन देते हैं, उसको बोलते हैं कोड। जो इंस्ट्रक्शन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है उसकी लैंग्वेज में लिखेंगे, उस लैंग्वेज को हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बोलते हैं, क्योंकि बहुत सारी हैं, जैसे कि java है, पाइथन है, सी प्लस प्लस है, सी हैश है, जावा स्क्रिप्ट है, ये सारी लैंग्वेजेस हैं कंप्यूटर को इंस्ट्रक्शन देने के लिए, हमें हमारे काम कराने के लिए, ठीक है। अब आगे चलते हैं, देखते हैं कि हम कौन-कौन से टॉपिक्स आज पढ़ेंगे और आने वाली वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे What Is Java, Java क्या है। फिर हम देखेंगे हिस्ट्री java की, java में फीचर्स क्या क्या हैं, other language like C plus plus Java में डिफरेंस क्या है, हेलो वर्ल्ड का हम, हम अपना पहला प्रोग्राम लिखेंगे, ठीक है। फिर हम देखेंगे कि java इंटरनली वर्क कैसे करता है। फिर देखेंगे कि java G, J V M, J R E, J D K ये सब क्या है, ये बहुत पूछा जाता है इंटरव्यू में कि J V M, J R E, J D K क्या है। फिर देखेंगे java में वेरिएबल्स किस किस टाइप के होते हैं, डेटा टाइप किस टाइप के होते हैं, यूनिकोड क्या होता है, ऑपरेटर्स क्या होते हैं, कीवर्ड्स क्या होते हैं, ये हम जानेंगे अपने आने वाली वीडियोज में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखेंगे java, What Is Java. तो सबसे पहले सिंपली देखते हैं, java एक लैंग्वेज है जो कि हम, जैसे कि हम Hindi, English, Marathi, other other language use कर करते हैं एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए, वैसे ही java एक लैंग्वेज है जो कि हम आ, किसी भी कंप्यूटर या टेक्नोलॉजी से कनेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, जो कि एक मीडियम है उससे कनेक्ट करने के लिए, है ना। जैसे कि java है, पाइथन है, सी प्लस प्लस, बहुत सारी लैंग्वेज हैं जो कि हम कंप्यूटर से कनेक्ट करने के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए अब इसकी थ्योरी देख लेते हैं कि Java is an object oriented class based concurrent secure general purpose computer programming language. It is widely used robust technology.
मतलब कि बहुत सारी लैंग्वेज है, सबके अपने अपने फीचर्स हैं। जावा का जावा के फीचर है कि ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड है, क्लास बेस्ड है, कॉन्करेंट है, सिक्योर है और जनरल पर्पस में यूज़ की जाती है, है ना। तो अब इनके ये वर्ड थोड़े अभी आपको भारी लग रहे होंगे कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का मतलब क्या होता है, class based, concurrent, general purpose, ये सब क्या होता है। इनको ब्रीफली अभी जान लेते हैं। पूरी तरीके से हम अपने आने वाले वीडियो में एक एक टॉपिक करके समझेंगे कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन का मतलब क्या होता है, क्लास बेस्ड क्या होता है। जावा को मोस्टली इसलिए जाना जाता है कि ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है। प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट का मतलब होना क्या है कि, ठीक है, तो सबसे पहले ऑब्जेक्ट ओरिएंटेशन का मतलब होता है कि जावा में जो भी कुछ हमें अगर कोई भी हमने अगर क्लास लिखी है उसका अगर कोई भी वेरिएबल मेथड अगर हमें यूज़ करना है तो उसके लिए हमें उसका पहले ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा मेन क्लास में, तभी हम उसके वेरिएबल्स या मेथड को एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। और ये वाइडली यूज होती है रोबस्ट टेक्नोलॉजी। रोबस्ट मतलब जितनी भी मजबूत टेक्नोलॉजीज होती हैं उनमें हम जावा लैंग्वेज का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब देखते देखते हैं कौन कौन सी डिवाइसेज में जावा का यूज हो, होता है। Like desktop application. Desktop application मतलब जैसे कि हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर की जो विंडो होती है उसको हम डेस्कटॉप बोलते हैं। उसमें जो एप्लीकेशंस होती हैं उनमें जावा का यूज़ किया जा सकता है उनको बनाने के लिए। जैसे कि मीडिया प्लेयर हो गया जिसमें हम लोग गाने वगैरह चलाते हैं। एक एंटीवायरस करके ऐप आता है, लैपटॉप में कंप्यूटर्स में होता है वायरस डिटेक्ट करने के लिए एंटीवायरस करके। वेब एप्लीकेशंस के लिए हम यूज़ कर सकते हैं। वेब एप्लीकेशंस मतलब हो गया कि वेबसाइट वगैरह, जैसे कि आप आप लोगों ने देखा होगा बहुत अच्छी अच्छी वेबसाइट्स हैं। अगर आप सर्च करेंगे कि जैसे जावा टी पॉइंट है, स्केलर की है, बहुत सारी वेबसाइट अच्छी अच्छी हैं। ये वेब एप्लीकेशंस है जो किसी न किसी लैंग्वेज में लिखी गई हैं, उनमें से अपन जावा भी यूज़ कर सकते हैं उनको लिखने के लिए, है ना। एंटरप्राइज एप्लीकेशंस हो गई। एंटरप्राइज एप्लीकेशन मतलब बड़ी बड़ी जो एप्लीकेशन ऐप्स होती हैं लाइक अमेज़न, फ्लिपकार्ट, इंस्टाग्राम, ये बहुत बड़ी बड़ी ऐप, इंस्टाग्राम तो नहीं, इंस्टाग्राम मोबाइल एप्लीकेशन में आ जाएगी। इंटरप्राइज एप्लीकेशन होगी अमेज़न, फ्लिपकार्ट, मीशो, ये सब जो होती है ये इंटरप्राइज एप्लीकेशन होती है। इनको इनका कोड लिखने के लिए भी हम जावा का यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल एप्लीकेशन लाइक मैंने भी बताया, इंस्टाग्राम का यूज़ कर सकते हैं, जावा का यूज़ कर सकते हैं, सॉरी। अब देखते हैं स्मार्ट कार्ड में कैसे हम जावा का यूज़ कर सकते हैं। स्मार्ट कार्ड का मतलब हो गया लाइक वीज़ा वगैरह जैसे ये कार्ड होते हैं, या फिर आपने क्रेडिट कार्ड देखा होगा, उनमें क्या होता है, एक चिप लगी होती है। वो चिप किसी भी जिस ओनर का वो कार्ड है उसका डेटा स्टोर करती है। तो डेटा स्टोर करने के लिए उसके अंदर एक कोड कोड का यूज़ किया जाता है। वो कोड किस लैंग्वेज में लिखा है वो भी मैटर करता है। उसके लिए अपन जावा का यूज़ कर सकते हैं उसमें उस यूज़र का डेटा स्टोर करने के लिए। रोबोटिक्स, गेम्स, इन सब में जावा का यूज़ होता है। ठीक है, तो आज हमने जाना कि जावा क्या है, जावा का मतलब क्या होता है, जावा एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। ठीक है, तो अब हम आगे आने वाली वीडियोज़ में हम पढ़ेंगे कि जावा की हिस्ट्री क्या है, जावा के फीचर्स क्या क्या है, ये हम जानेंगे अपनी आगे आने वाली वीडियोज़ में। Thank you. Well.